सो सभी लोगों को नमस्कार, प्रणाम। और आज का वीडियो जो हमारा है वो हस्तरेखा पे पार्ट वन है, सबसे पहला भाग है, जिसको इस हिसाब से हम तैयार कर रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति जिसको हस्तरेखा में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो बिल्कुल शुरुआत से हम इसको लेके चलेंगे और कोशिश करेंगे हम आपको हस्तरेखा से संबंधित सारी चीज़ों से अवगत कराएँ, जिससे कि आपके लिए पॉसिबल हो सके कि आप खुद ही अपने हाथ का अध्ययन कर सकें व किसी और के भी हाथ का अध्ययन कर सकें। लेकिन सबसे एक और चीज़ हम कहना चाहते हैं कि जब तक आपको पूर्ण ज्ञान ना हो जाए हस्तरेखा का, किसी के लिए भी भविष्यवाणी ना करें। तो चलिए आज के क्रम में सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं रेखाओं के बारे में, क्योंकि सबसे ज़्यादा आवश्यक है इसमें रेखाएँ, है ना। और आज हम लोग बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन सी रेखाएँ हैं, महत्वपूर्ण हैं, और उनका क्या हमारे जीवन पे उसका असर क्या होता है, ये सब हम लोग इसमें चर्चा करेंगे। एक चीज़ हम और बता दें कि हाथ भी कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। वर्गाकार हाथ, आदर्श हाथ, एक होता है नुकीला हाथ और चमचाकार हाथ। तो कई प्रकार के हाथ पाए गए हैं, लेकिन एक है वर्गाकार हाथ, स्क्वायरिश हैंड जिसे कहते हैं। सबसे ज़्यादा जो हस्तरेखा की जो भी गतिविधियाँ देखी गई हैं, जो भी अध्ययन देखा गया है, है ना, वो सबसे ज़्यादा प्रभाव जो स्क्वायरिश चौकोर हाथ जो होता है उसमें सबसे ज़्यादा प्रभाव देखा गया है। और उसमें हम ये देख सकते हैं कि क्योंकि वो कर्मशील हाथ होता है, है ना। कर्म के द्वारा ऐसे हाथ वाला व्यक्ति सब कुछ प्राप्त कर सकता है। तो वर्गाकार हाथ का महत्व तो काफ़ी है हस्तरेखा अध्ययन में। तो समय को बचाते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं रेखाओं के बारे में जानना, जो सबसे ज़्यादा आवश्यक है, जो नींव है। अगर आप हस्तरेखा का अध्ययन करना चाहते हैं, हस्तरेखा सीखना चाहते हैं, तो निश्चित तौर पे सबसे पहले आपको रेखाओं के बारे में जानना होगा।
तो देखिए, मुख्यतः हाथ में तीन रेखाएँ होती हैं। सबसे पहली ये रेखा हो गई जीवन रेखा, है ना, ये होती है जीवन रेखा। दूसरे नंबर पे आती है यहाँ पर मस्तिष्क रेखा, जिसको माइंड लाइन बोलते हैं। तीसरे नंबर पे यहाँ पर आती है हृदय रेखा। इन तीनों का बहुत ही अधिक महत्व है प्रत्येक जीवन, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में। और अगर हम लोग देखें तो सबसे ज़्यादा आवश्यक है व्यक्ति की आयु होना। अगर आयु है तो आयु के साथ में उसके पास बुद्धि भी होना चाहिए, विवेक होना चाहिए। तीसरे नंबर पे आती है हृदय रेखा, मतलब हृदय, उसके अंदर प्रेम भी होना चाहिए, करुणापूर्ण उसका हृदय होना चाहिए, तो ऐसा ही जीवन सफल माना जाता है। अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि रेखाओं का अलग-अलग अर्थ क्या है, रेखा किस प्रकार की रेखा अच्छी होती है, किस प्रकार की रेखा थोड़ा सा अच्छे परिणाम नहीं दे पाती, वो भी हम लोग चीज़ देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं, यही आपकी ले लेते हैं जीवन रेखा, है ना। जीवन रेखा से एक चीज़ और पता लगाई जाती है, व्यक्ति का स्वास्थ्य, और बहुत हद तक निर्भर करता है। जीवन रेखा अगर टूटी फूटी है, है ना, तो स्वास्थ्य कहीं ना कहीं थोड़ा सा खराब रहता है, है ना। अगर ये कहीं बहुत ज़्यादा फीकी है तब भी व्यक्ति थोड़ा सा बलहीन हो सकता है, थोड़ा सा दुर्बल हो सकता है, उसका स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब हो सकता है, है ना। अब रेखाएं के कई प्रकार भी होते हैं। एक होती है, एक तो रेखा हो गई आपकी ये, ठीक है, टूटी फूटी रेखाएं, मतलब एक ही रेखा ये है, इसके पास से एक दूसरी रेखा ऐसे निकली है, ये रेखा निकली है, कहीं कहीं पे अलग हो रही है, तो यहाँ पर ये इसे कहते हैं टूटी रेखाएं, है ना। और अगर रेखा टूटी है, जीवन रेखा अगर टूटी होती है तो कहीं ना कहीं उस व्यक्ति की अल्पे होती हैं, है ना, उसके मृत्यु के समान कष्ट भी हो सकता है और अगर कुछ परिस्थितियाँ और भी हों, केवल और केवल आप जीवन रेखा में अगर ये इस प्रकार की कोई टूट फूट है तो आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। लेकिन हाँ, ये बहुत हद तक तय है कि उस व्यक्ति को कष्ट होता है, मृत्यु तुल्य कष्ट हो सकता है। इसलिए यहाँ पर आवश्यक है कि हाथ के साथ साथ उसकी जन्म कुंडली का भी अध्ययन किया जाए, अगर ये परिस्थितियाँ हैं हाथ में। ठीक है, ये तो हो गई आपकी टूटी रेखाएँ। एक दूसरी प्रकार की होती है रेखा, वो है रेखा तो ये है, ठीक है, इसमें से बहुत हल्की हल्की रेखाएँ और छोटी छोटी रेखाएँ, शाखाएँ निकलना, है ना। इस प्रकार की जब शाखाएँ होती हैं तब भी व्यक्ति का स्वास्थ्य कहीं ना कहीं व्यक्ति को परेशान करता रहता है, स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आता रहता है। और हालांकि इस कंडीशन में व्यक्ति की अल्प नहीं होती है, इस लाइन में व्यक्ति की अल्प नहीं होती है। और जब नीचे की ओर ये लाइनें होती हैं तो कहीं ना कहीं ये थोड़ी सी अवनति करती हैं, मतलब प्रोग्रेस नहीं करती, है ना। अगर ये लाइनें ऊपर की ओर हैं, हम दिखा रहे हैं आपको बना के, अगर ये लाइनें ऊपर की ओर जा रही हैं इस प्रकार से, तो ये उतना कष्ट नहीं देंगी। एक चीज़ और भी है जीवन रेखा के बारे में, अगर जीवन रेखा इस प्रकार से आई है और यहाँ से दो भागों में या तीन भागों में डिवाइड हुई है, तो एक बात हम बता दें, हस्तरेखा में ये कहा जाता है कि कोई भी रेखा अगर पूर्ण है, है ना, बिना कटी पिटी है, तो सबसे अच्छी मानी गई है। और अगर उसमें शाखाएं फूटती हैं, है ना, जैसे आपकी ये हो गई भाग्य रेखा, है ना, यहाँ पर अगर ये भाग्य रेखा में अगर दो तीन रेखाएं अगर फूट गई और, तो यहाँ पर क्या होगा, ये भाग्य को और बढ़ा देंगी। लेकिन जब ये बात आती है आपके जीवन रेखा में, तो क्या ये देखा गया है कि जब इसमें कई प्रकार कई शाखाएं होती हैं तो ये थोड़ा सा रोग उत्पन्न करती हैं, है ना। तो ये हो गई आपकी जीवन रेखा। एक चीज़ इसमें और हमें ऐड करनी है, देखिए, केवल जो अलग शाखाएँ वाला जो फार्मूला है वो केवल जीवन रेखा में ही लागू होता है। बाकी सारी रेखाओं में, बाकी सारी रेखाएँ जो हैं उसमें अलग अलग शाखाएँ फूटती हैं तो वो उस रेखा को और बलशाली बनाती है। अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं एक प्रकार की और रेखा जिसे कहते हैं जंजीर का होना। बहुत से रेखाओं में जंजीर टाइप में बनी होती है है ना। जब कभी भी जंजीर बनी होती है तो इस प्रकार से भी यही होता है कि व्यक्ति को अगर जीवन रेखा में जंजीर बनी है तब भी स्वास्थ्य से संबंधित कहीं ना कहीं दिक्कत आती है है ना। और इसी प्रकार से अगर जंजीर या टूटी फूटी रेखाएँ, जितनी अलग अलग रेखाएँ हैं उनमें हृदय रेखा हो गई एक और आपकी मस्तिष्क रेखा हो गई, इसमें अगर इसी प्रकार के संकेत मिलते हैं तो कहीं ना कहीं उसमें तकलीफ पैदा करती है। अब आते हैं यहाँ पर दूसरी रेखा जो है इम्पॉर्टेंट, वो है आपकी मस्तिष्क रेखा। मस्तिष्क रेखा भी बहुत गाढ़ी होनी चाहिए। और मस्तिष्क रेखा के बारे में एक चीज़ हम और बता दें, मस्तिष्क रेखा हमने ज़्यादातर देखी है, मस्तिष्क रेखा दो भागों में भी डिवाइड हो जाती है यहाँ से। और जब मस्तिष्क रेखा दो भागों में डिवाइड होती है, एक प्रकार का वाई बनाती है, तो यहाँ पर क्या होता है कि मस्तिष्क रेखा और भी बलशाली हो जाती है। एक चीज़ हम आपको और बता दें, अगर मस्तिष्क रेखा बिल्कुल सीधी है, है ना, तो ऐसा व्यक्ति बहुत बड़ा बुद्धिमान होता है। अपितु उसमें एक गुण और भी होता है, वो कहीं ना कहीं मतलबी भी हो जाता है। अपना मतलब निकालने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता हो और कुछ भी कर लेगा। और दूसरे के लिए शायद वो उतना ना करे, लेकिन खुद के लिए वो बहुत ज़्यादा प्रयास कर सकता है, खुद के लिए सारे काम कर लेगा, सारे तरीके भी अपना सकता है। हालाँकि सेल्फिश होना बहुत हद तक गलत नहीं है, स्वयं की, स्वयं के लिए सोचना, स्वयं की देखभाल करना कहीं पर गलत नहीं है, लेकिन हाँ उसके साथ साथ में दूसरे की भी करनी चाहिए। खैर, दूसरी चीज़, अच्छा, एक अगर ये लाइन बिल्कुल सीधी है तो ऐसा व्यक्ति केवल और केवल अपने लक्ष्य के प्रति बहुत ही केंद्रित रहता है, उसका लक्ष्य ही उसके सामने रहता है और उसको ज़्यादातर दुनियादारी से मतलब नहीं होता है। वो केवल और केवल चाहता है कि उसका लक्ष्य जो भी है उसकी पूर्ति हो। दूसरे नंबर पे यही लाइन अगर यहाँ से आके इधर आ जाती है। यहाँ पर है चंद्र पर्वत, लगभग ये एरिया है चंद्र पर्वत का। इसके अगले वाले वीडियो में हम लोग हाथ पे जो भी पर्वत हैं उन सब के बारे में भी बात करेंगे। इसके बीच में हम यही आपको और चीज़ भी बोलेंगे। अगर आप वीडियो पे नए हैं तो आप वीडियो को लाइक कर लें, अगर अच्छा लग रहा हो channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे अगला वीडियो जब भी आए तो सेकंड पार्ट आपको मिले। और अगर हर पार्ट आप देखते चलेंगे तो एक एक चीज़ आपको बहुत ही क्लियर समझ में आएगी। हम कोशिश करेंगे एक एक चीज़ आपको समझाने की, जिससे ये हस्तरेखा विज्ञान जो भी है आप इसको जान सकें और इसका लाभ प्राप्त कर सकें। यहाँ पर जब ये रेखा <coughs> सॉरी जब भी ये रेखा इस प्रकार से मस्तिष्क रेखा आपकी चंद्र पर्वत की तरफ झुक जाती है तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही विचारवान हो जाता है, क्योंकि चंद्र पर्वत जो है भावनाओं का पर्वत है, वो आपके मन को भी प्रस्तुत करता है। और जब ये मस्तिष्क रेखा है, मतलब आपका जो दिमाग है, जो दिमाग है आपका अच्छी तरीके से सोच रहा है, विचार कर रहा है, विचारवान हो रहा है, तो इसका अर्थ ये है कि आपको साहित्य में कहीं ना कहीं इंटरेस्ट हो जाएगा। और और मस्तिष्क रेखा में एक और भी चीज़ देखी गई, ये दो भागों में भी डिवाइड होती है। अगर ये इस प्रकार से है तो इसका अर्थ ये है कि व्यक्ति अपने लक्ष्य के तरफ भी केंद्रित होगा, उसके साथ साथ में उसका साहित्य में, आर्ट में, है ना, म्यूजिक में, संगीत में, इन सब चीज़ों में भी उसका कहीं ना कहीं रुचि देखने को मिलेगी। ठीक। अच्छा, इसमें भी वही सब चीज़ें लागू होती हैं जो हम लोग देखते चले आए थे। अभी जो हमने आपको बताया था जब हम जीवन रेखा के बारे में बता रहे थे कि अगर ये भी टूटी फूटी होगी या इसमें कहीं जंजीरें टाइप में बनी होंगी इस प्रकार से, ठीक है, तो क्या होगा, व्यक्ति कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में डिप्रेशन में भी जा सकता है, है ना। तो ये विशेष ख्याल रखना होगा जब आप अध्ययन करते हैं हस्तरेखा का कि ये रेखा गाढ़ी होनी चाहिए। अगर टूटी फूटी है तो कहीं ना कहीं दिक्कत ज़रूर होगी, जंजीर है तो कहीं ना कहीं वो व्यक्ति उस समय डिप्रेशन में ज़रूर जाएगा। एक चीज़ हम और बता दें आपको, जब ये मस्तिष्क रेखा, देखिए इस हाथ में भी आप देख सकते हैं, यहाँ से आके यहाँ पर ये मंगल पर्वत की ओर कुछ शाखाएँ इसकी जाने लगे तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है अपने निर्णयों को लेने के लिए। विशेषकर अपने करियर में उसको काफ़ी कुछ कंफ्यूजन देखने को मिलती है, बहुत शंका रहती है उसे अपने करियर का चुनाव करने के लिए। तो अगर ये किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार की रेखाएँ हैं तो उसको ये चाहिए कि वो एक अपना लक्ष्य तय करे और उसकी तरफ़ आगे बढ़े। अब आ जाते हैं। हाँ एक चीज़ इसमें और भी बतानी थी, अगर ये रेखा बहुत अच्छी तरीके से डेवलप नहीं है, थोड़ी सी ही आई है तो ये भी देखा गया कि ऐसे व्यक्ति का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट पढ़ाई में नहीं होता है, या पढ़ाई हो भी गई है तो पढ़ाई को बहुत ज़्यादा प्रयोग में नहीं लाता। ज़्यादातर देखा यह जाता है कि ऐसा व्यक्ति टेंथ, ट्वेल्थ तक ही पढ़ाई करता है, या अगर ग्रेजुएशन को कराया गया तो उसने कर लिया, बाकी उससे लाभ ज़्यादा नहीं लेता है। तो ये तो हो गई आपकी मस्तिष्क रेखा। अब तीसरी रेखा पे आते हैं, वो है हृदय रेखा, है ना। हृदय रेखा भी अगर हम कहें तो काफ़ी गाढ़ी होनी चाहिए, इसमें भी कोई किसी प्रकार की टूट फूट नहीं होनी चाहिए तथा कोई भी जंजीर टाइप में नहीं होनी चाहिए। अगर इस प्रकार की जंजीरें होती हैं तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो भी उसका दाम्पत्य जीवन होता है उसमें कहीं ना कहीं परेशानी आती है, या किसी भी प्रकार के रिलेशनशिप में उसको कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और मस्तिष्क जो आपकी ये जीवन रेखा है, सॉरी हृदय रेखा है, ये यहाँ से निकल के लगभग बृहस्पति पर्वत के पास तक आ जाती है। और अगर ये बृहस्पति पर्वत के पास तक आती है तो काफ़ी अच्छी मानी गई। ऐसे व्यक्ति का हृदय बहुत ही पवित्र होता है। और बाकी इसको हमने आपको बताया टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए, इसमें ज़्यादा शाखाएं भी नहीं होनी चाहिए, वो ज़्यादा अच्छी नहीं मानी गई हैं। तो ये तो तीन रेखाएं हो गई मुख्य। चौथी रेखा होती भाग्य रेखा।
भाग्य रेखा लगभग इस प्रकार से होती है है ना? और लगभग लगभग वो शनि पर्वत पे जाती है। नेक्स्ट पार्ट में हम आपको पर्वतों के बारे में भी बताएँगे, लेकिन ये ठीक जहाँ पे पहुँच रही ये है शनि पर्वत। और जो थोड़ी सी बैंड हो रही ये है आपका गुरु पर्वत। मस्तिष्क इसके भाग्य रेखा के बारे में भी कई विचार हैं। भाग्य रेखा अगर यहाँ चंद्र पर्वत से निकलती है तो व्यक्ति का जो भाग्य है या व्यक्ति का जो पेशा है, प्रोफेशन है, व्यवसाय है, वो इस प्रकार से होता है कि वो कहीं ना कहीं उसे पब्लिक से सामना करना पड़ता है। मतलब वो दिन भर कई प्रकार के लोगों से मिलेगा और उसका उसी से कामकाज चलेगा। दूसरी चीज़ एक और बता दें, अगर यही भाग्य रेखा यहाँ जीवन रेखा में मिल जाए तो व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने घर से सपोर्ट लेता है, घर से उसे सपोर्ट मिलती है है ना? और व्यक्ति लगभग सत्ताईस साल में सफल भी हो जाता है। एक और चीज़ बता दें, अगर यही आपकी भाग्य रेखा बिल्कुल यहाँ से निकली हो, यहाँ से निकल के शनि पर्वत पे जाती है और या बृहस्पति पे जाती है, तो ये माना जाता है ऐसे व्यक्ति को बचपन से ही अपने घर से पूरा सपोर्ट मिलता है उसे करियर को आगे बढ़ाने में। अब आ जाते हैं एक और चीज़ आपको बताते हैं। अगर यही रेखा जो है मस्तिष्क रेखा से निकलती है भाग्य रेखा, तो ये माना जाता है व्यक्ति को सफलता उसकी लगभग जो बत्तीस आयु, बत्तीस वर्ष की आयु हो जाती है उसके बाद सफलता उसको मिलती है। लेकिन एक चीज़ और भी यहाँ पर आवश्यक है, अगर ये मस्तिष्क रेखा से ही भाग्य रेखा का उदय होता है तो इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति अपने मस्तिष्क के भरोसे, अपने ज्ञान के भरोसे ही जीवन में सफलता पाता है। और बत्तीस वर्ष के आयु के बाद में ही उसका भाग्योदय एक प्रकार से होता है।
एक चीज़ हम और आपको बता दें कि वैसे जो भाग्य रेखा है वो यहाँ से निकल के और सीधे जाती है शनि पर्वत के पास, लेकिन जब कभी भी इससे कोई शाखा निकल के बृहस्पति पर्वत पे पहुँच जाती है इस प्रकार से, तो ये काफ़ी व्यक्ति को बहुत भाग्यशाली बनाती है, भाग्यवान बनाती है। ऐसा व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा भाग्यवान होता है और उसके सारे कार्य आसानी से हो जाते हैं। जितने भी शुभ कार्य हैं सबको होने में कम समय लगता है। व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब अगर पाना चाहता है चाहता है तो उसमें भी बहुत जल्दी जा सकता है तथा व्यवसाय और विवाह के लिए भी ये बहुत ही अच्छी मानी गई है। एक चीज़ और इसमें जोड़ दें हम कि अगर यही जो आपकी भाग्य रेखा है, इसमें अगर कोई चंद्र पर्वत से रेखा निकल के इस प्रकार से भाग्य रेखा में जुड़ जाती है, तो ऐसे व्यक्ति का जो पार्टनर होता है वो बहुत अच्छे घर से होता है तथा विवाह के उपरांत उसकी किस्मत ज़्यादा तेज़ी से चमकती है। और विशेषकर ये देखा गया है कि अगर स्त्रियों के हाथ में ये है रेखा इस प्रकार की, तो उन्हें ज़्यादा अच्छे परिणाम मिलते हैं। और इसमें भी अगर कई प्रकार की एक पर ये त्रिशूल भी अगर देखने को मिलता है भाग्य रेखा में, तो ये भी अच्छा माना गया है। अब आते हैं एक और रेखा के बारे में, जिसको कहते हैं सूर्य रेखा। सूर्य पर्वत से निकल के नीचे की ओर जाती है। सूर्य रेखा को फेम लाइन भी कहते हैं। इससे ये देखा जाता है कि व्यक्ति कितना फेमस होगा। अगर सूर्य रेखा केवल एक लाइन में होके ऊपर से लेके नीचे तक आई है, तो ये यह प्रदर्शित करती है कि व्यक्ति को बहुत ही सम्मान मिलने वाला है। एक और चीज़ बता दें, अगर ये भी रेखाएं, अगर सूर्य रेखा पे जैसे आप इस हाथ में देख पा रहे हैं कोई क्रॉस बना है, तो यहाँ पर ये देखने को मिलता है कि ऐसा व्यक्ति का जो कॉन्फिडेंस होता है कभी-कभी ज़्यादा नहीं होता है तथा उसे अपने आप को समाज में स्थापित करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। अगर यहाँ पर स्टार टाइप में बना हो तो यहाँ पर एक और चीज़ हो जाती है कि ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा अपने आप को चाहता है कि समाज में उसका नाम हो, लेकिन उसे अपनी समाज में पहचान बनाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। उसके बाद ही जाके उसको नाम या शोहरत प्राप्त होती है। तो इसमें भी सबसे इम्पॉर्टेंट यही है कि अगर सिंगल रेखा है तो सबसे ज़्यादा अच्छा माना गया उसको। और एक और चीज़ बता दें अपने दर्शकों के लिए, यहाँ पर जो है अगर आप देखेंगे जो आपका, आपकी अनामिका उंगली है ये, और ये आपकी हृदय रेखा, इन दोनों के बीच में अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो रेखाएँ होती हैं ये विवाह की रेखाएँ होती हैं। इसमें भी हम आपको ये बता दें कि आप इस वाली उंगली का ये पोर ले लें तथा ये वाली हृदय रेखा, इन दोनों के मध्य अगर एक रेखा है तो इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति का विवाह लगभग 25 वर्ष के अंदर हो जाएगा। और यही अगर रेखा थोड़ी सी और आगे बढ़ती है तो व्यक्ति का विवाह लगभग 30 से 32 वर्ष की आयु में होता है। अगर एक और कोई रेखा जो यहाँ पर आती है तो व्यक्ति का विवाह लगभग 23 वर्ष में ही हो जाता है, 22 से 23 वर्ष में ही हो जाता है। अब यहाँ पर कई दर्शकों का ये भी प्रश्न होता है कि ये कैसे देखें कि विवाह प्रेम विवाह होगा या माता-पिता के अनुसार विवाह होगा। तो आप लोग के लिए हम ये बता दें कि अगर यहाँ से कोई निकली रेखा हृदय रेखा की तरफ मुड़ जाती है तो ज़्यादातर ये देखा गया है कि इसमें प्रेम विवाह के योग बहुत ज़्यादा बनते हैं। और अगर ये मुड़ती नहीं सीधी होती है तो ये होता है कि अरेंज मैरिज या माता-पिता के अनुसार भी शादी हो सकती है। लेकिन एक चीज़ हम आपको और बता दें, केवल और केवल इसी चीज़ को देख के अंदाज़ा ना लगाइएगा कि प्रेम विवाह होगा या आपका माता-पिता के अनुसार विवाह होगा, क्योंकि और बहुत सी चीज़ें हैं वो भी देखनी पड़ती हैं हस्तरेखा में, जिसके आधार पर ही किसी भी निर्णय पे, निष्कर्ष पे पहुंचा जा सकता है।
एक चीज़ हम और बताना चाह रहे हैं कभी कभी कुछ हाथों में ये होता है, ये रेखा जो मस्तिष्क रेखा के काफ़ी का, पास में आ जाती है, अगर हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा दोनों आपस में बिल्कुल मिल जाएँ आके तो क्या होता है? इसका अर्थ ये होता है कि आपका जो मस्तिष्क है, आपका जो माइंड है, उस पर आपका हृदय ज़्यादा हावी हो जाता है। मतलब आप अपनी भावनाओं से घिरे रहते हैं। आपके जो डिसीज़न होते हैं,
उन्होंने खाना खाया है?
आपके जो भी डिसीज़न होते हैं, वो कहीं ना कहीं भावनाओं से ज़्यादा प्रेरित होते हैं। उसमें भाव, भावना छुपी होती है और भावुक होकर ही आप डिसीज़न लेना पसंद करते हैं। गुस्सा बस भी हो सकता है या बहुत ज़्यादा खुशी से भी भरे होके आप कोई ना कोई निर्णय ले सकते हैं। ऐसे व्यक्ति के लिए कहा यही जाता है कि ना ही बहुत ज़्यादा खुश होके, ना ही बहुत ज़्यादा उदास होके कोई भी डिसीज़न लें। जब आप सम अवस्था में हो, ना ज़्यादा खुश हो, ना दुखी हो, उस अवस्था में ही आप निर्णय लें। तो यहाँ पर इन दोनों रेखाओं के बीच में उचित दूरी भी होनी चाहिए। एक चीज़ हम और बता दें आपको, जब ये हृदय रेखा इस प्रकार से होती है और आप इस हाथ में भी देख सकते हैं कि यहाँ पर से कोई रेखा इधर मंगल पर्वत की तरफ़ आ जाती है तो ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा क्रोधी व्यक्ति हो जाता है, उसे क्रोध बहुत ज़्यादा आता है। ऐसे व्यक्ति को चाहिए अपने क्रोध पे अंकुश लगाए। अगर क्रोध पे अंकुश लगाता है तो इससे बहुत सारे लाभ रहते हैं। और भी हाथ में कुछ रेखाएँ हैं, उनके बारे में भी बात कर लें। यहाँ पर एक होती है बुद्ध रेखा या व्यवसाय लाइन भी इसे कहते हैं। अगर इस प्रकार की लाइन होती है जो बुद्ध पर्वत तक जाती है, ऐसा व्यक्ति व्यापार में भी आगे हो सकता है। ऐसा व्यक्ति नौकरी अगर ना करे, व्यापार करे तो व्यापार में भी उसको लाभ प्राप्त होते हैं। एक चीज़ और भी देखी गई है कि यहाँ पर जो आपकी व्यवसाय की लाइन है, इसके पास में ही एक और लाइन होती है जो स्वास्थ्य रेखा भी कहलाती है और ज़्यादातर लोग उसको समझ नहीं पाते स्वास्थ्य रेखा तथा ये जो आपकी व्यवसाय लाइन है, इन दोनों में अंतर नहीं कर पाते हैं। और बहुत ही कम हाथ होता है जिनमें ये दोनों रेखाएँ एक साथ में उपस्थित होती हैं। हालाँकि एक चीज़ हम और बता दें आपको, जो आपकी जीवन रेखा है, उससे सबसे ज़्यादा अंदाज़ा लगाया जाता है कि व्यक्ति का स्वास्थ्य कैसा होगा, क्योंकि स्वास्थ्य रेखा प्रत्येक व्यक्ति के हाथ में नहीं होती। तो ये तो थी मुख्य रेखाएँ। एक रेखा के बारे में हम और आपको बताए दे रहे हैं। एक रेखा यहाँ पर आती है, जिसको कहते हैं गार्जियन लाइन। ये व्यक्ति के हाथ में होना काफ़ी अच्छा संकेत होता है। अगर व्यक्ति किसी भी मुसीबत में है, संकट में है, तो ऐसे समय में अगर कोई भी साथ नहीं देता तो कहा जाता भगवान खुद उसका साथ देते हैं। हालाँकि भगवान तो सभी का साथ देते हैं, फिर भी ये रेखा अगर होती है तो कहा जाता है ऐसा व्यक्ति अगर किसी संकट में है, कोई साथ नहीं देता तो भगवान उसका साथ देते हैं। और ये प्रोग्रेस लाइन भी कहलाती है। एक चीज़ हम आपको और बता रहे हैं यहाँ पर, अगर यहाँ से कोई लाइन निकल के बृहस्पति पर्वत की तरफ जाती है तो ये दर्शाती है कि ऐसा व्यक्ति जीवन काल में हम एक बार सक्सेस हो गया तो लगातार उसको पदोन्नति, प्रोग्रेस मिलती रहती है। और एक चीज़ जीवन रेखा के बारे में थोड़ी सी और पूरी करनी, जीवन रेखा अगर यहाँ से लेके यहाँ तक काफ़ी सुदृढ़ हो, अच्छी हो, तो कहा जाता है व्यक्ति का जीवन काफ़ी लंबा होता है, व्यक्ति बहुत दीर्घायु होता है। तो ये थी बेसिक रेखाएँ जो हम बताना चाहते थे सारे दर्शकों को कि हाथ में कौन-कौन सी रेखाएँ होती हैं। और अगले वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे इसमें कि कौन-कौन से पर्वत होते हैं हाथ में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिससे उनको भी इस ज्ञान का लाभ प्राप्त हो सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें हम आपको पर्वतों के बारे में बताएँगे और एक एक करके कई पार्ट बनाएँगे जिसमें व्यक्ति ये जान ले कि उसके हाथ में क्या है, क्या लिखा है और उसका लाभ प्राप्त कर सके। So thank you so much for watching. आपका दिन शुभ हो।